के खाई रूषर कियसे हैं आज हम बढ़ेंगे पुली मंकी राव प्रोबलम्स ही जिसे इसे च्टाट करेंगे हर्लेफल तक जाएंगे जर्नलीपुली और मंकी की प्चेस्ट्रट आते बच्चे पजल हो जाते हैं должно जाते स्पोज़ करो हमने एक मंकी लिया इस टाइब से ठीक है यह मंकी उपर की तरफ जा रहा है कि फॉर मीटर पर सेकिंड से मंकी का मास है एट केजी ठीक है क्योश्चन आ जाए क्या करें इसने पकड़ा हुआ है तो ऊपर की तरफ यह आएगी नोट आउट जो किसी के ऊपर खिचावा आएगा टेंशन उपर कॉंटेट पॉइंट यह है ठीक है इसका वेट क्या हो जाएगा एट है तो एट केजी एट न्यूटन एट केजी है mg होता है एट इन्यूटन ठीक है वेलोस्टी फार मीटर पर सेकीन्द है इसका मतलब वेलोस्टी चॉंस्टैंट है और वेलोस्टी जयब कॉंस्टेंट होते है इसकी उपर जा अपर फोर्स माइनस लोबर फोर्स एक्वल टू मास इंटू एक्चेलरेशन टी एक्वल टू एटी प्लास एट ए ए यह क्या है जीरो तो एटी आगया तो टी क्या आगया बेटा 80 नियुटन बात समय मागई अगर मन्की उपर जा रहा है टेंशन कितनी आएगी एटी नियूट्र किलियर और देखो ऐसा यह क्योशन सिंगल मंकी को लेकर चलते हैं ऐसा आ गया मान लीजिए मेरे पास इस टैप से फिर एक मंकी ठीक है टैन केजी और उपर जा रहा है फोर मेटर पर सेकेंड स्केर की एक्सेलरेशन से एक्सेलरेशन दे रखी यूनिट से चेक कर पाते हैं ठीक है फाइंड टैंसन इन स्ट्रिंग स्ट्रिंग बोलो रोब बोलो एक ही बात है बताओ कितने टैंसन है अब क्या करें यहां पकड़ रखा है टैंसन उपर आएगी वेट कितना हो गया एमजी हंड्रेड न्यूटन बात समझ में आ गई उपर जा रहा है तो उपर का फोर्स ज् इक्वल टू मांस इंटू एक्सेलरेशन एक्सेलरेशन कितनी बेटा फॉर तो टी इक्वल टू हंड्रेड प्लस फॉर्टी वन फॉर्टी न्यूटन क्या मेरी बात समझ बारे हैं आप लोग क्या मेरी बात समझ बारे हैं इस टाइप से हम लोग इसको सॉल कर सकते हैं ऐसे अगर मान लो acceleration निच्छे की तरह हो तो one more question ऐसे ही मान लीजिए मैं ये मंकी लेता हूँ और ये है मान लो six kg का निच्छे की तरह आ रहा है two meter per second square की acceleration से fine tension in drop तो पेटा यहां क्या करें है पकट यहां रखा है tension तो उपर आएगी जा रहा है निच्छे निच्छे जा रहा है तो पेटा weight क्या हो गया 60 newton अरे हा ना ठीक है निच्छे का force minus उपर का force 60 minus T mass into acceleration 60 minus 6.12 T उदर कितना आ गया 48 newton बात समीमाई तो single monkey constant speed से कुछ acceleration से उपर कुछ acceleration से निच्छे tension हमेशा अपड़ी आएगी आप देख पा रहे हैं समझ गए ओके अगर मान लिजिए आपके पास एक question आ जाए कि रोप जो दे रखी है उसकी ब्रेकिंग strength ब्रेकिंग फॉर्स दे रखा है तो पताओ acceleration कितनी होनी चाहिए मान लो ऐसा question आ जाए स्पोज करो यह आपके पास एक रोप है यहां पे एक monkey है ठीक है यह उपड़ चाड़ रहा है उपड़ चाड़ रहा है एक acceleration से टैंसन आपको पता है उपड़ आएगी और एट के जीगा है ठीक है find maximum acceleration of monkey such that rope does not break breaking strength of rope is 200 newton यह आपको दिया हुआ है 200 newton ब्रेकिंग स्ट्रेंद दे रहा है तो अब क्या करें देखो उपड़ जा रहा है उपड़ का force minus weight क्या हो जाएगा 80 अरे 8g mg 80 t minus 80 equal to mass into acceleration ठीक है ब्रेकिंग स्ट्रेंद क्या होती है टैंसन तो टैंसन कितनी दे रखी है 200 अरे बोलो given है ठीक है तो यह क्या हो जाएगा 200 minus 80 equal to 8a 120 equal to 8a 4 2 जा 8 4 3 जा हरे बोलो ठीक है यह कितना आ गया 15 और 15 आने का मतलब हो गया 15 meter per second scale की acceleration है maximum maximum acceleration 50 ने इससे ज़्यादा होगी तो rope टूट जाएगी बास समझ में आ गई ठीक है बई question मुझे समझ में आ गया मान लो question लिया जाए आपके पास इस टाइब से rope दे दी जाए यहाँ पर एक monkey लिया मैंने इस टाइब से यहाँ पर एक monkey मैंने इस टाइब से लिया समझ गए मेरी बात यह monkey है 8 kg का 8 kg का monkey उपर जा रहा है 2 meter per second scale की acceleration से इसी टाइब से मैंने एक monkey और ले लिया इस टाइब से यह monkey की निचे आ रहा है 6 kg का 3 meter per second scale से आपको पता है उपर जाए निचे जाए टेंशन दोनों सेम होनी है टीवन टीटू माल ले फाइंड नेट टैंसन इन रोप रोप में नेट टैंसन अदा हो कितनी होगी तो कोई दिक्कत नहीं है यह फर्स टोला चेक करो उपर जा रहा है तो उपर का फोर्स माइनस निचे गा निचे का क्या हो जाएगा 80 निउटन टीवन माइनस 80 मास 8 एक्सेलरेशन दो बात समझ में आ गई टीवन इक्वल टू 80 प्लस 16 96 निउटन बात समझ में आ गई न ठीक है ओके एंड टीटू निचे जा रहा है तो इसका वेट क्या हो गया 60 तो निचे माइनस उपर निचे का माइनस उपर मास इंटू टीटू इधर चला जाएगा 60 माइनस 18 अरे बोलो टीटू इक्वल टू 60 माइनस 10 50 50 माइनस 8 42 टीटू आ गया ठीक है टोटल टेंशन पेटा टोटल टेंशन क्या आ गई टीवन टीवन प्लस टीटू बात समय आ रही है तो टीवन है आपके पास 96 यह कितना है पेटा 42 दोनो टीट एट 138 नूटन क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं आप लोगो टैंसम दोनों की निकालो जास सेगेंड लो अपलाई करना ना चीह उपर जा रहा है तो उपर में से निचे वाला निचे जा रहा है तो निचे में से उपर वाला दोनों की टैंसम एड़ करो आपकांसवर आ जाएगा बात समझ में आ गई ठीक है तो इस टाइब की क्योशन अगर आ जाएं तो मैं कर सकता हूं मुझे किसी टाइब की कोई प्रेशानी नहीं होने चाहिए ठीक है अब इसमें थोड़ा आगे बड़े तो हमारे पस पुल्ली के क्योशन आ जाते हैं और पुल्ली के क करने से बहले में थोड़ा कंसेप्ट समझना पड़ेगा होता क्या है समझ रहे हो ना मंकी पुल्ली का कंसेप्ट क्या है देखो यह मेरे पास एक पुल्ली इसको मैंने फिक्स किया यहां यह रोप और रोप के साथ मैंने एक मंकी लगाया इस टाइब से समझ गहे मंकी का मास M यहां मैंने एक ब्लोग ले लिया ब्लोग का मास केपिटल M एक ही स्ट्रिंग है मासलेस है सुणना ध्यान से mostly question इसी के उपर आएंगे पुल्ली और स्ट्रिंग दोनों मासलेस होगे आपको पता है पुल्ली मासलेस हो तो हर जगे टेंसन से है वो श्ट्रिंग अगर मासले से तो हर पॉइंट बे सेम होती है तो टेंसन अगर T है तो हर जगे T होगी ठीक है यह हो गया पहला पॉइंट मंकी अगर उपर जाएगा तो ब्लोग भी उपर जाएगा मंकी अगर उपर जाएगा तो ब्लोग भी उपर जाएगा बास समझे मा आ गई क्यों मंकी जब उपर जाएगा तो monkey के acceleration am मान लेता हूँ तो ये rope को नीचे खिचेगा rope को जो नीचे खिचेगा तो ये block उपर जाएगा rope के दिरू तो block के acceleration ab मान लेते हैं अब आप सोच रहे हो am और ab अलग अलग क्यों क्योंकि ये monkey उपर जा रहा है समझ रहे हो ना तो इसकी acceleration am ground respect में है इसकी block की ground respect में है जिससे ये उपर जा रहा है जरूरी नहीं है कि वो इसके बराबर हो जरूरी नहीं है वो इसके बराबर हो जेखो a monkey is not equal to a block ठीक है is not equal to a block अगर mass of monkey is not equal to mass of block बास समझ मागई ठीक है a monkey equal to a block if दोनों का mass बराबर हो monkey और block का mass अगर बराबर है तो दोनों के acceleration बराबर होगी ठीक है otherwise नहीं होगी ये condition होती है हम prove भी करेंगे अब एक illustration लेंगे अच्छी सी तो क्या समझ में आया monkey अगर उपर जाएगा रोप को निचे पूल करेगा तो block भी उपर जाएगा monkey उपर block उपर monkey निचे जाएगा तो block भी निचे जाएगा monkey और block की acceleration equal नहीं होगी अगर mass दोनों का अलग-अलग है तो mass अलग-अलग acceleration अलग-अलग mass same acceleration same clear है बात समझ में आ गई ये छुटटी चीज़ी है जो आपको ध्यान रखनी है इनके बीना अमारी गड़बड हो जाती है जर्नली आम तोर पर monkey की relative acceleration given होती है acceleration of monkey with respect to rope monkey की rope के respect में होती है समझ रहे हो ना am minus ar relative velocity पढ़ी है हमने relative acceleration acceleration of monkey with respect to rope इस टाइब से given होती है समझ रहे हो मेरी बात तो यह कैस इलस्टेशन लेगे आगे उसी के base space को solve करेंगे आगे फिलार में ने बताया ऐसा भी given होता है ठीक है ओके बात समझ में आगे कैसे क्या होता है ठीक है और अच्छे समझ में आएगा एक बड़ी आसा इलस्टेशन लेते हैं famous question है समझ गए क्या बोलेंगे इसको bunch of banana आज क्लियर है दूसरी साइड ये rope है इस rope पे यहां एक monkey बनाया हमने इस टाइप से monkey का मास M इसका मास एक काम करो ये monkey है monkey 20 kg bunch 20 kg से मास दिया हुआ है ओके इसके बाद अगर बात करें ये rope है rope से इसने इसको पकड़ा हुआ है ये हमारे पास क्या आ गई बेटा पुली ये bunch है ठीक है question क्या है monkey seas bunch of bananas ठीक है and want to eat खाना चाहता है ठीक है so moves upward उपर की तरह जाता है ठीक है question arise होता है first if monkey moves up bunch of bananas moves up down or doesn't move second part second part as monkey moves up as monkey moves up bunch of bananas comes closer or not ठीक है दोनों बीच की distance तीशरा if monkey unhold the rope unhold का हम तो छोड़ देता है then distance between them increases decreases or remains same increase होगी decrease होगी या फिर same रहेगी ये चीज़ हम लोगों को check करनी है मेरी बात समझ रहे हैं आप लोग question समझ में आ गया होगा बंदर ने ये देखा खाने का मन किया खाने का मन किया तो उपर जाना चाता है ठीक है क्योंकि ये सोच रहे कि मैं उपर जाओंगा बनाना कहा जाएंगे तो अभी अभी मैंने पिछ बताया था concept में अगर मंकी उपर जाएगा रोप को नीचे हिचेगा तो बनाना कहा जाएंगे उपर तो बनाना मूवज अपवर्ड पहला समझ में आ गया second word second word क्या कहता है अगर बनकी उपर जाएगा बंचो बनाना कमs क्लोजर और नॉट पास आएगा या नहीं आएगा तो चेक करते हैं सपोज किजिए टैंसेंटी टैंसेंटी वेट 200 न्यूटन वेट 200 न्यूटन बात समयवाती है मंकी के लिए फॉर मंकी मंकी की वेट करें तो T-200 ine टोंडी क्या हुआ मंकी की अ बनाना की मंकी खोगया फॉर बनाना माईनस टोंडड इक्वाल टोंडी टोंड्य वेड टी अपर मानस हुआ मास सेम है तो यहां अगर देखें from first and second first second को अगर मैं देखता हूँ left hand side same है तो right hand side भी same होगी 20 से 20, cancel क्या आया, am equal to ab क्या समीवा है आप लोगों को am equal to ab ये भी मैंने concept में बताया था अगर mass same हो तो acceleration भी same होगी तो मुझे ये बताओ, acceleration दोनों की क्या आगई same, तो पेटा relative acceleration acceleration of monkey with respect to banana क्या आगई acceleration of monkey minus acceleration of banana sorry, yes पास समीवा आगई, monkey कहा जा रहा है उपर banana भी कहा जा रहे है उपर और दोनों की acceleration क्या है, same तो a मान लें इसको तो a minus a, 0 तो पेटा relative acceleration क्या आगई 0, relative acceleration अगर 0 आगई, इसका मतलब relative velocity क्या है कि 0 और relative velocity अगर 0 है, तो दोनों की velocity एक दूसरे के respect में अगर 0 है, तो पेटा distance क्या रहेगी दोनों के बीच में constant distance क्या आएगी, constant बात समय में आई, तो second question हमारा क्या आए, अगर monkey उपर जाएगा, बंचो बनाना ना तो पास आएगा ना दूर जाएगा, distance क्या रहेगी, constant दोनों के बीच में जो separation है, अगर मानलों 10 meter का है, तो वो हमेशा 10 meter रहेगा, ना गटेगा, ना बढ़ेगा, क्योंकि velocity में अगर change, relative velocity 0 है, तो distance में कोई change नहीं आएगा, relative velocity पता है न हम लोगों को, ठीक है दो point समझ में आ गए, तीसरा point क्या कहता है, देखो, इतनी बात अगर मुझे समझ में आ जाती है, तो तीसरा point क्या कहता है, वो देखिए, अगर monkey unhold the rope, rope को छोड़ देता है, तो इसका मतलब monkey ने छोड़ दिया, तो acceleration due to gravity, अगर इसने इसको छोड़ा, तो बंचो बनाना भ होगी बज़ दोनों की, g-g, 0, फिर से relative 0 तो velocity relative क्या हैगी, 0 या constant, कुछ भी आ सकती है, अगर ये constant है, तो बेटा दोनों का separation भी क्या हो गया, constant, ये भी change नहीं होगा, इसका मतलब monkey अगर चाहिए, rope को छोड़ दें, तो भी बनाना उसके आथ में आने वाले नहीं है, और अ दोनों का mass क्या है, same, और mass same, और से दोनों के बीज में separation वही रहेगा, velocity constant या 0 होगी, और acceleration 0 होगी, clear है, इस question से conceptual question से मेरे सारे point clear, I think होगे, जो मैंने अभी बताये थे, अब numerical कैसे बनेंगे, इसके उपर वो देखते हैं, चलो, बड़े अच्छा अच्छा numerical बन जाते हैं, कैसे बनते हैं, क्या होता है, वो देखते हैं step by step, दो तिन question लेते हैं इस पर, देखो, पहले एक simple सा question, मान लेजे ये मेरे पास एक पुली, ठीक है, यहाँ मैंने इस tribe से एक block ले लिया, block का mass capital M, इस block को एक surface पर रख दिया, clear, यहाँ एक monkey लगा दिया मैंने, और monkey का mass M, clear, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, एक्सेलरेशन मान लेते हैं इसकी A, तो question है, find acceleration A of monkey, such that, block M, just lift up, the surface, मतलब क्या हुआ, कितनी acceleration इसकी हो, कि block यहाँ से just lift up हो जाए, तो just lift up का मतलब solution देखिए, block, block की बात करें तो block का diagram यह बनेगा, mg, यहाँ पर tension, for just lift up, acceleration क्या हो जाए, block की, 0, clear है न, block की acceleration क्या हो जाए, 0, क्योंकि just lift होगा, हलका सा, minutely उपर ही लेगा, इसका मनों, velocity almost constant हो, बहुत small, very small, तो acceleration क्या होगी, 0, पता है आपको इस चीज़ का, velocity constant हो यह, very very small हो, तो acceleration 0, तो t minus mg equal to mass into acceleration, t equal to mg, अरे यह तो 0 हो गया, यह उदर चला जाएगा, क्या मेरी बात समझ में आ गई, ठीक है, for monkey, अगर मेटा, monkey की बात करता हूँ, तो monkey कहां जा रहा है, उपर, monkey का weight क्या हो गया, mg, तो देखो, t minus mg equal to m, a monkey, a monkey को a मान लिया हमने, ठीक है, तो t minus mg equal to m a, am को a कर दिया, और t के वेल वी मेरे पास क्या है, वेटा, mg, clear, यहां से m minus mg, m निचे आ गया, क्या आगे मेरे पास, a, a, acceleration की आगे मेरे पास, ठीक है, तो four just lift up, सुनना ध्यान से, यह तो मैंने minima का कैसे लिया, tmg के बराबर, tmg के बराबर तो इसके उपर रखा हुआ है, अगर इसको उठाना है, तो a must be greater than m minus mgym, इससे ज़्यादा होना चाहिए a, ताकि यह इससे उठ जाए, क्या चीज़ समझे माई, question हो गया, इसकी acceleration इससे अलग, इसकी zero तो इसकी अलग आ रही है, पहले बात difference है ना, दूसरी बात, mass अलग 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 है तो acceleration भी अलग अलग है, तो भी यह, असानी सवाल बनता है, मुस्किल नहीं बनता, कैसे वो देखो, स्पोज करो, आपके बास question आजाए वह, यह पुल्ली है, आपको ऐसे दे दी, यहाँ पे इसके उपर हमने एक monkey लगा दिया, समझे लो मेरी बात, हमने यहाँ पे इस टाइप से एक monkey लगा दिया, ठीक, और monkey का मास क्या ले लिया जाए 10 kg, उपर जा रहा है monkey, acceleration है इसकी 4, meter per second square, यहाँ पे हमने एक block लगा दिया, block का मास ले लिया 6 kg, ठीक है, टैंसन आपको पता है सेम रहने वाली है, ठीक है, acceleration of block, find acceleration of block, यह सवाल आजाए आपके बास, यह उपर जा रहा है, block लगा दिया, पुली लगा दिया, बात वह इए, और यह आपको पता है मास ले से, ठीक है, अब देखो, अराम से, for monkey, अगर monkey की बात करें, उपर जा रहा है, weight कितना हो जाएगा, 100 newton, अरे mg, m10 है, gv10 होता है, तो अपर, उपर जा रहे हैं, तो t-mg, 100, मास कितना है, 10 acceleration कितनी है, 4, तो t कितना आगे है, पेटा, 100 plus में 40, तो मेरे पास t आ गया, 140 newton, बात समयमा आई या, आगे, अब for block, तो block की अगर बात करें, तो block में weight कितना हो जाएगा, 60 newton, ये भी उपर जा रहे है, t-60, equal to m, ab, मान लिया, अब t तो मेरे पास आ चुका, t की value उपट कर दो, 6 ab, तो 140 minus 60, 80, 6 ab, पास समयमा आई या नही आई, ठीक है, 140 में से 40, 80 आ गया, अब 80 divided by 6, मेरे पास क्या आ गया, ab और ab अगर मैं देखूं, तो ये आ गया 40 by 3, क्या मेरी बात आप लोगों को समझ माई, block की acceleration कितनी है आ गई, 40 by 3, और यहाँ पर अगर देखा जाए, तो monkey की acceleration कितनी है, 4, तो दोनों की अलग-अलग है, clear, ये उपर जा रहे तो block भी उपर ही जाएगा, clear वही बाते निकल के आ रहे हैं, just concept पकड़ में आ गया तो कोई दिक्कत नहीं, एक चीद ध्यान रखने हैं, दोनों उपर जाएंगे, acceleration अलग-अलग होगी, अगर mass सेम है तो acceleration भी सेम होगी, yes और no, ठीक है, बहुत अच्छा सवाल था, easy सवाल था, अगर समझ में आ गया हो, चलो, अब मैंने आपसे एक बात कही थी, क्या, अगर relative acceleration दे रखी हो, तो क्या करें भई, अगर relative acceleration आपको दे रखी है, तो क्या करें, देखो, relative velocity का concept इसमें आ गया, तो थोड़ा, अच्छा सवाल हो गया, होट्स में count होता है, हाँ, अच्छा सवाल जबरदस्त, यहाँ देखी, यहाँ पे आपको एक monkey दे दिया भई, ठीक, monkey का mass M है तो weight क्या हो जाएगा, M G Tension क्या है T, ओके, यहाँ पे एक block लगा दिया, block का mass क्या मान लिया हमने M by 2, तो इसका weight क्या हो जाएगा M G Y 2, क्या यह बात समझवाती है, ठीक है, यहाँ पे acceleration of monkey with respect to rope दी हुई है, यह जो है न यह क्या rope, rope की acceleration दी हुई है G Y 6, clear, देखो, if acceleration of monkey with respect to rope H G Y 6, ठीक है, find acceleration of block rope with respect to ground, also find tension in string, string में tension बता हो, बढ़िया सवाल बन गया, तीनों चीज़े निकाल नहीं है, सबसे पहली बाद मुझे क्या दिया हुआ है, सोचो, यही में चीजवा के सवाल खतम, A M R, acceleration of monkey with respect to ground, acceleration of rope with respect to ground, clear, यह दिया हुआ है G Y 6, कहां जा रहा है वई, उपर जा रहा है, उपर का positive हो गया, clear, acceleration of monkey, monkey भी उपर ही जा रहा है, जा रहा है तो, acceleration of monkey, निच्चे इस point भे, जहां monkey है वहाँ पर, जहां monkey है वहाँ पर, monkey अगर उपर जाएगा, तो rope तो निच्चे जा रही है, तो opposite होगे, opposite होगे है, तो minus R, हाँ या ना, बात समझ माई भी, बोलो, ठीक है, यहां से अगर monkey की acceleration निकाले है, तो यह आगई, G by 6 minus acceleration of rope, यह बात समझ माई, ठीक है, अब rope जिस acceleration निच्चे जा रही है, rope से क्या बंदा हुआ है, block, तो block भी उसी acceleration से उपर जा रहे, इसका मतलब क्या हुआ है, acceleration of block और rope बराबर होती है, पिछे ही बताया था मैंने, rope और block की acceleration सेम है, क्योंकि acceleration जो rope है, वही तो block से बंदी हुई है, समझ रहे हो न, monkey बंदा हुआ नहीं है, तो rope और block की acceleration सेम, लेकि यहाँ देखा जाए, तो rope निच्चे आ रही है, block उपर जा रहा है, लेकिन acceleration क्या होगी, same magnitude में, clear, तो magnitude में, am को g by 6 माइनस में, a block कर सकता हूँ, क्या ये बात आपके समझ में आ गई, ठीक है भई, इतनी बात आपके समझ में आ गई, monkey के acceleration क्या होगी, क्या ये concept समझ में आए आपको, clear है, ये अच्छे समझ में आ गए, आगे कुछ नहीं है, खतम, देखो, for block, block की अगर मैं बात करता हूँ, देखो यहीं पे, block उपर जा रहा है, t-mg by 2, equal to, m by 2, a block, equation number 2, क्या मेरी बात समय आई, block उपर जा रहा है, उपर माइनस निच्छे, equal to m, clear, for monkey, ध्यान रखना, monkey की acceleration भी, ground grass factor में, तो यह उपर जा रहा है, minus mg, equal to, mass into acceleration of monkey, अब यह monkey की acceleration थी, rope के respect में, मुझे चाहिए ground grass factor में, वो यह आ गई, हाँ या ना, बात समय में आ गई, ठीक है, अगर यह बात मुझे समझ में, आ जाती है, तो देखो, question में कुछ बचा नहीं है अभी, इस equation को मैं क्या लिख सकता हूँ, t minus mg equal to m am, am क्या है वही, g by 6 minus ab, clear, t equal to क्या हो गया, mg, plus में mg by 6 minus m ab, और इसको मैं सिंप्लिफाई करूँगा, t 6, 7, 7 mg by 6 minus m ab, क्या equation number 3 डाल दूँ इसको, क्या मेरी बात समझ में आई, अरे बोलो, ठीक है, इसको यहां से अठा दे, कोई जूरूत नहीं है इसकी, ठीक है, तो second equation है, t minus mg by 2 यह, और third equation है यह, clear मेरी बात, ठीक है, इतनी बात समय में आगई, तो मैं इसको दुबारा लिख देता हूँ, किसको, second को, second को दुबारा लिखा दी यह आगए, t equal to mg by 2, plus m by 2 ab, equation number 4, दोनों t की ड्रम में आगई, ठीक है, from 3 and 4, 3 और 4 अगर compare करें, दोनों की left hand side T है, तो right hand side भी same होगी, होगी, तो इसको लिखूंगा, मैं mg by 2, plus मैं m by 2 ab, equal to, 7 by 6 mg, minus m ab, clear मेरी बात, ठीक है, यहाँ अगर देखा जाए, तो इनको solve करते हैं, इसको इदर ले जाओ, m by 2 ab, plus में m ab, 7 by 6 mg, ठीक है, तो इसको उदर ले जाओ, minus mg by 2, अरे मेरी बात समझे वारी है, यह हो गया, 3 by 2 m ab, अरे बाई, m ab को मना जाएगा, 1 plus 1 by 2, 3 by 2, यहाँ पे देखो, 3 से multiply, 3 से divide, 6 बेस हो गया, 7 minus 3, 4, 4 mg by 6, क्या मेरी बात समझ बारे हो, ठीक है, इतनी बात आपके समझ में आ गई, तो यहाँ देखिए, यहाँ से मेरे पास क्या आ गया, 2, 3, जा, यह आ गया, m से m, cancel, ab मेरे पास आ गया, 4 by 9, g, equation number 5, b की value आ गई, block के acceleration मेरे पास आ गई, ठीक है, अब मुझे चाहिए मंग कीगी, किस की चाहिए बेटा, मंग कीगी, उससे बहले tension निकाल ले, तो equation number 4 क्या बन जाएगी, equation number 4 क्या बन जाएगी, 4 देखो, 4 मेरे पास है, t equal to mg by 2, plus में m by 2, a b, a b कितना है, 4 by 9 g, तो ये कितना आ जाएगा, देखो जाएगा द्यान से, 2, 2 जा 4, तो mg common, 1 by 2, plus में 2 by 9, अरे बोलो, ठीक है, इसको simplify करेंगे, तो क्या आ जाएगा, mg, 9 plus 4, 13 by 18, तो tension का formula, आपके पास आ गया, t equal to, या 13 by 18 mg, clear, Newton, clear है न, ठीक है, अब मुझे जाहिए, am, तो am का formula क्या है था, अगर सोचो दो, ये आए था, g by 6 minus में a b, यादा रहा कुछ, g by 6 minus a b, equation number 1 थी मेरी, तो am क्या हो गया, g by 6 minus a b, क्या है, 4 by 9 g, clear, तो यहाँ देखो, 9 minus 24, यहाँ कर देता हूँ मैं, यहाँ से मेरे पास, am आ जाएगा, g common ले लो, 1 by 6 minus में, 4 by 9, lc म ले ले, 36, 6 minus 16, और बो, 36 lc म लेंगे, 6, 9 for 16, clear है, तो g minus 10 by 36, तो minus 5 by 18 g, तो monkey की acceleration कितनी आ गई, minus 5 by 18 g, calculation चेक कर लीजिएगा, g by 6, 4 by 9, 9 minus 24, तो पैटा यह, 36 लिया, 6, 6 जा 37, 9, 4 जा 16, सही है मेरे ख्याल से, minus 10 by 36, और minus 5 by 18, तो monkey की acceleration आपके पास क्या आ रही है, negative, monkey की acceleration negative, इसका मतलब, ground के respect में monkey उपर नहीं जा रहा, निच्चे जा रहा है, negative sign का मतलब, हमने जो direction आजूम की थी, उसका opposite होगा, ठीक है मेरे मेरी बात, तो यहाँ पर relative acceleration दे रही थी, relative का मतलब होता है, इसकी rope के respect में, तो ground के respect में निकाल लेंगे उसको, उसके बाद step by step equation बड़ाओ, sol करो, मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई होगी, जर्नली यह जो question था, इसमें tension पुछी गई थी, और यह पुछा गया था, monkey के acceleration तो मैंने निकाल दी, अधरवाई जर्नली question में है नहीं है, फिर भी आप निकाल सकते हैं value put करके, ठीक है, तो step by step हम लोगों ने monkey के question स्टार्ट किए, इजी से, उसके बाद last time, यह J level तक भोजगे मान लीजिए, बहुत अच्छा question था यह, तो अगर आपको monkey question कहीं मिलता है, तो अच्छे से solve करनी कोईश कीजिए, बिल्कुल नहीं अटकेंगे, 100% guarantee है मेरी, ठीक है बटा, तो अगर आपको lecture पसंद आया हो, तो like कीजिए, share कीजिए, और अपने friends को share कीजिए, और upcoming video अगर आपको चाहिए, तो चैनल को subscribe और ना भूले, thank you,